नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव की छठे चरण की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। छठे चरण में उत्तर प्रदेश की 14 लोकसभा सीटों पर मतदान सुबह 7 बजे से ही शुरू हो गए हैं। ऐसे में आजमगढ़ और लालगंज लोकसभा सीट पर सुबह 7 बजे से ही आम जनता का हुजूम देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि जनता इस बार के लोकसभा चुनाव में काफ़ी उत्साहित नजर आ रही है और अपने मत का सही प्रयोग करती हुई भी देखी जा रही है। ऐसे में आपको बता दें कि आजमगढ़ सीट पर भाजपा से दिनेश लाल यादव निरहुआ चुनावी मैदान में हैं, तो वहीं समाजवादी पार्टी की तरफ से इस बार आजमगढ़ सीट पर धर्मेंद्र यादव को मैदान में उतारा गया है। वहीं बसपा से मशहूद अहमद प्रत्याशी के रूप में नजर आ रहे हैं। और वहीं जहां आजमगढ़ लोकसभा सीट पर मतदान शुरू हो चुका है, तो वहीं धर्मेंद्र यादव अपनी जीत का दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि 2022 में हुए आजमगढ़ लोकसभा सीट पर उपचुनाव के दौरान धर्मेंद्र यादव और दिनेश लाल यादव निरहुआ का मुकाबला देखने को मिला था। उस मुकाबले में दिनेश लाल यादव निरहुआ ने बहुमत हासिल किया था, लेकिन इस बार धर्मेंद्र यादव दावा कर रहे हैं कि वो चुनाव जीत जाएंगे। लेकिन चुनाव जिताने के लिए एक और बड़ी खबर यहां पर तब सामने आ जाती है जब 7 साल की सजा काट रहे आज़म खान को इलाहाबाद हाई कोर्ट से 24 मई को में एक बड़ा फैसला निकलकर सामने आता है। 24 मई को इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से आज़म खान की 7 साल की सजा पर रोक लगा दी जाती है और उनके पूरे परिवार को जमानत दे दी जाती है। ऐसे में देखा जाए तो अब यहाँ पर आज़म खान की भूमिका भी सपा के लिए भरपूर तरीके से देखी जा सकती है।